Today I will discuss use of articles. Dear students, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ फंक्शनल ग्रामर का एक टॉपिक यूज़ ऑफ आर्टिकल्स। आज की वीडियो में मैं आर्टिकल की डेफिनेशन, इसकी टाइप्स और इसकी जो टाइप्स हैं उसको कहाँ कहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं, उसके क्या यूजेज रूल्स हैं, ये सब आज की वीडियो में डिस्कस होने वाला है। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। सबसे पहले आर्टिकल की डेफिनेशन के आर्टिकल्स कहते किसे हैं। जो हमारे पास आ, एन एंड द दी होता है, इसको हम कहते हैं articles. A, an and the, ये थ्री जो है इसको हम आर्टिकल्स कहते हैं। अब टाइप्स ऑफ आर्टिकल्स क्या है? टू मेजर टाइप्स हैं आर्टिकल्स की, definite articles and indefinite article. अब जो डेफिनेट आर्टिकल है, यानी जो वर्ड दी या दा है, इसको is use to refer to a specific previously mentioned or already known noun. यानी जो वर्ड दी है या दा है ये कहलाता है डेफिनेट आर्टिकल। अब ये जो वर्ड दी है इसको हम यूज़ कहाँ पर करते होते हैं, यानी इसको हम यूज़ करते हैं ये स्पेसिफिक के लिए कि कोई भी स्पेसिफिक थिंग है, स्पेसिफिक प्लेस एट्सेट्रा, स्पेसिफिक कुछ भी है तो उस में हम जो है उसके साथ जो है हम दी लगाते हैं। या फिर प्रीवियसली मेंशनड हो कोई चीज़, यानी प्रीवियसली या ऑलरेडी नॉन नाउन हो तो उसके साथ हम वर्ड दी लगाते होते हैं। लाइक एग्जांपल है I am reading the book you recommended. तो यहाँ पर कहा, पे कहा जा रहा है कि I am reading the book, मतलब मैं वो बुक पढ़ रही हूँ यू रिकमेंडेड जो कि आपने रिकमेंड की, यानी ये एक स्पेसिफिक बुक है कि कोई भी बुक उठा के नहीं पढ़ ली, मतलब कि वो बुक पढ़ी जा रही है जो कि रेकमेंड की है। सो इस तरीके से लाइक इस तरह भी हो सकता है can you pass me the salt, so specific salt. तो इस तरीके से यानी ये डेफिनेट आर्टिकल्स कहलाता है दी वर्ड, और ये स्पेसिफिक इसके साथ ही हम लगाते होते हैं। अब इनडेफिनेट आर्टिकल्स क्या होता है, like a and an word जो होते हैं इसको हम यूज़ करते हैं नॉन स्पेसिफिक, और ए और एन को ही हम इनडेफिनेट आर्टिकल कहते हैं, और ये हम यूज़ करते होते हैं नॉन स्पेसिफिक नाउन के साथ कि कोई स्पेसिफिक नाउन नहीं बल्कि नॉन स्पेसिफिक नाउन के साथ हम इसको यूज़ करते हैं, और इसको हम जो है वो उस चीज़ के साथ लगाते हैं जो कि ऑलरेडी मेंशनड ना हो। Like example I need a book to read, मुझे ज़रूरत है एक बुक की पढ़ने के लिए। लाइक किसी बुक का मेंशन नहीं किया गया नेम कि ये वाली बुक चाहिए, जस्ट कहा गया है I need a book to to read. So she is an excellent writer, यहाँ पर भी कोई नेम स्पेसिफिक राइटर का नेम मेंशन नहीं है। सो ए एंड एन हम कहाँ पर लगाते हैं जो कि कोई स्पेसिफिक नेम वगैरह ना हो, स्पेसिफिक थिंग के बारे में ना बताया गया हो, तो ये इनडेफिनेट आर्टिकल जो है वो कहलाता है। अब हम इसके जो है बारी बारी यूज़ देख लेते हैं। लाइक वर्ड दी है, इसको हम स्पेसिफिक नाउन्स के साथ यूज़ करते हैं। इसके अलावा प्लूरल नाउन्स के साथ, कि आप सिंगुलर के साथ यूज़ नहीं करते, प्लूरल नाउन के साथ। And nouns that are a unique are a one of a kind, जो कि यूनिक हो या एक किस्म का हो। Noun that have been previously mention, वो नाउन जो कि प्रीवियसली मेंशन हो। तो ये यूज़ है किसके, दी के। अब ए और एन आप कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं? ये नॉन स्पेसिफिक नाउन के साथ, सिंगुलर के साथ यूज़ होता है, कोई स्पेसिफिक प्लूरल नहीं होता, बल्कि सिंगुलर के साथ यूज़ करते हैं। और उस नाउन के साथ जो कि being mention for the first time, कि जो प्रीवियस मेंशन ना हो, फर्स्ट टाइम मेंशन हो। इसके अलावा अगर हम देखें वर्ड यू ए और एन का यूज़ कहाँ पर कर सकते हैं, जो वर्ड ए होता है वो आपने यूज़ करना है उन नाउन के साथ जो कि जिसके साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट हो, कॉन्सोनेंट साउंड हो, कॉन्सोनेंट अल्फ़ाबेट की बात नहीं हो रही, कॉन्सोनेंट साउंड हो जिसका, इन जो स्टार्ट हो कॉन्सोनेंट साउंड के साथ, तो उसके साथ हम वर्ड ए यूज़ करते होते हैं। एंड एन आप कहाँ पर यूज़ करते हैं, वो नाउन जिसके वावल साउंड हो, जिसका साउंड जो है वो वावल हो, मतलब वावल अल्फ़ाबेट नहीं, वावल साउंड से जो स्टार्ट हो, तो आ, उसके साथ हम वर्ड एन यूज़ करते होते हैं। Like example I need a car, ये कॉन्सोनेंट साउंड है, तो इसके साथ हमने क्या लगाया, आ लगाया या ए लगाया। She is an amazing singer, अब अमेजिंग इसका साउंड क्या है, वॉवल है, सो इसके साथ हमने क्या लगाया, एन लगाया। सो आपने ए और एन का यूज़, ए को आप कॉन्सोनेंट साउंड के साथ लगाएंगे और एन को आप वॉवल साउंड के साथ लगाएंगे। दी जो है वर्ड जो है वो हम स्पेसिफिक साथ लगाते हैं, जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं। लेकिन इसके अलावा आप दी किसके साथ यूज़ कर सकते हैं, अब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ यूज़ करेंगे। अब्स्ट्रैक्ट नाउन जिसकी कोई फिजिकल अपीयरेंस नहीं होती, जिसको हम टच नहीं कर सकते होते, सो अब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ आप यूज़ करते हैं, लाइक जो जस्ट फीलिंग्स हो, लाइक हैप्पीनेस, तो इसके साथ आप दी यूज़ करेंगे, ठीक है। सो उन वर्ड्स के साथ नाउन के साथ यूज़ होगा जो कि अब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इसके अलावा आप नेम्स ऑफ कंट्रीज़ हो गए, सिटीज़ हो गए या रीजन्स हो गए, उनके साथ भी वर्ड दी जो है वो यूज़ किया जाता है। इसके अलावा दी जो है वो यूज़ किया जाता है न्यूज़पेपर के नेम के साथ, लाइक मैगजीन हो गया, जर्नल्स हो गया, लाइक न्यूयॉर्क टाइम्स जैसे कि लिखा हुआ है। सो इनके साथ क्या यूज़ करते हैं, दी यूज़ करते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, ये एक शॉर्ट सी वीडियो जिसमें मैंने डिफाइन का आर्टिकल किसे कहते हैं, इसके टाइप्स कौन से हैं और इनका यूज़ क्या है, ए एन को हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, दी को कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, इसके रूल्स, ये सब आज की छोटी सी वीडियो में डिस्कस हो गया। I hope आप लोगों को इस वीडियो से ये सब क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।